नमस्कार, आज के समाचार। किसानों के धरने की चेतावनी के बाद गोरखपुर खरीद केंद्र पर हुई गेहूँ की खरीद। किसान संघर्ष समिति द्वारा गेहूँ खरीद को लेकर सतारह मई को डीसी फतेहाबाद के कार्यालय में धरने की चेतावनी के बाद गोरखपुर खरीद केंद्र पर आठ हजार क्विंटल गेहूँ की खरीद हुई। किसानों ने कहा कि यह किसानों के संघर्ष की जीत है। डीसी व एसपी ने फतेहाबाद जिले में गाँव मताना, धांगड़, एरमा व जाखन आदि के आइसोलेशन केंद्रों का किया निरीक्षण। उपायुक्त डॉक्टर नरहरि सिंह बांगड़ व पुलिस अधीक्षक राजेश कुमार ने प्रशासनिक अधिकारियों के साथ शनिवार को गाँव मताना, धांगड़, एरमा व जाखन दादी में बनाए जा रहे आइसोलेशन केंद्रों का निरीक्षण किया। उन्होंने आइसोलेशन केंद्रों में संबंधित ग्राम पंचायत व स्वास्थ्य विभाग द्वारा की गई व्यवस्थाओं का जायजा लिया और अधिकारियों को आवश्यक दिशा निर्देश दिए। उपायुक्त डॉक्टर बांगड़ ने कहा कि गाँव में बनाए जा रहे इन आइसोलेशन सेंटरों में उन कोरोना संक्रमित व्यक्तियों को रखा जाएगा जिनके घर में होम आइसोलेशन की व्यवस्था नहीं है। निरीक्षण के दौरान उपायुक्त ने फील्ड व स्वास्थ्य विभाग की टीम से उनके द्वारा किए जाने वाले कार्यों की भी जानकारी ली। संत रविदास ट्रस्ट ने रतिया शहर में किया पौधारोपण। संत रविदास सेवा ट्रस्ट द्वारा ईद के उपलक्ष्य में पौधारोपण किया गया। इस मौके पर ट्रस्ट के प्रधान राम स्वरूप ने बताया कि आज के समय में हमारे लिए पेड़ पौधों का होना बहुत ही आवश्यक है। आज जो दौर चल रहा है उसमें वातावरण को सबसे ज़्यादा ऑक्सीजन की ज़रूरत है और इस समय देश की सबसे बड़ी समस्या ऑक्सीजन की चल रही है। अपने आसपास का वातावरण भी पेड़ पौधे लगाकर साफ सुथरा रखा जा सकता है। धूल भरी आंधी के बाद हुई बरसात। फतेहाबाद जिले के कई गाँवों में आज दोपहर को धूल भरी आंधी के बाद तेज बरसात होने से जहाँ लोगों को गर्मी से राहत मिली, वहीं शहर की गलियों में बरसाती पानी जमा होने से लोगों को आवागमन में परेशानियों का सामना करना पड़ा। बरसात के बाद तेज धूप खिली रही। लंगर सेवा हेतु एक ट्रक गेहूँ हजूर साहिब को किया रवाना। सचखंड श्री हजूर साहिब महाराष्ट्र में लंगर की सेवा के लिए रतिया शहर से इकट्ठी की गई गेहूँ के एक ट्रक को पूर्व सरपंच बलविंदर सिंह खोखर व हरप्रीत सिंह गिल ने झंडी दिखाकर श्री हजूर साहिब के लिए रवाना किया। सेवादार सरपंच जोरा सिंह ने बताया कि बीते कई वर्षों से चल रही इस सेवा में इस बार गाँव हड़ौली, खुम्बड़, चनखोठी, लद्दूवास, हुक्मावाली, तेलीवाड़ा, घासवा, नथवाण, महमदपुर सोतर एवं रतिया की संगतों द्वारा गेहूँ इकट्ठी करके भेजी गई है। फतेहाबाद में सपा सेंटर पर पुलिस का छापा, पाँच लड़कियाँ व तीन युवक हिरासत में। फतेहाबाद के सेक्टर तीन में शुक्रवार देर शाम पुलिस ने छापा मारा। पुलिस ने सपा केंद्र से पाँच लड़कियों व तीन युवकों को हिरासत में लिया। उक्त सपा सेंटर लॉकडाउन के बावजूद खुला पाया गया।
लगता है कुछ रिकवरी भी करी है पुलिस।